Hey guys, what's up? This is Jaya Pradip और आप देख रहे हैं मेरा चैनल M.A.T.Educators तो आज हम पढ़ने वाले हैं Day 30 और Day 30 में हम पढ़ेंगे ऐसे sentence का use जो बहुत जादे use होते हैं stories लिखने में और अपने बारे में बताने में अपना जो schedule होता है आपका past मतलब पहले आप क्या मतलब आपने सुबह से अब तक क्या किया कल क्या क्या पूरी जिंदगी में क्या किया इस तरीके से जब आप बताते हो या फिर स्टोरी के बारे में बताते हो कि किसी ने की स्टोरी में क्या क्या किया तो उसको हम कैसे बोलते हैं तो सबसे पहले आपने बोलना है subject जिसमें I, we, you, they, he, she, your name और उसके बाद आपने बोलने है verb और वो वर्ब होगी वर्ब की second form और ध्यान रखना है कि यह जो second form है और सिर्फ इसी sentence में use होती है जो अपनी past schedule को या past activities को show कराती है कि जो काम आप आपने जो किया है तो आप सबसे पहले आपने बोलना है subject उसके बाद बोलना है verb की second form और उसके बाद बोलना है आपने object कैसे तो इससे पहले आपने आपने वर्ब की second form है वो याद होने चाहिए मालो वर्ब की जो first form है वो तो मैं पता है go, come, play, eat, run, think इस तरहे से लेकिन second form नहीं पता तो go की second form क्या है तो go की second form है went w-e-n-t went तो जैसे जो मैं करता हूँ वो तो last video मैं ने पढ़ा था लेकिन जो मैंने किया वो कैसे बोलना है वो subject के बाद second form के साथ बोलना है तो मैं आपको कुछ बोल के दिखाता हूँ तो जैसे I went, मैं गया जानी कोई भी काम मैंने किया I went, I took मैंने लिया क्या लिया कोई भी चीज जैसे I took books मैंने books ली और I played football मैं football खेला I saw, I saw a book मैंने मतलब मैंने देखा एक book देगी और I heard about you मैंने तुमारे बारे में सुना तो इस तरीके से क्या है यूज करते हैं हम second form का और इनको past indefinite भी बोलते हैं जो हम बार में पढ़ेंगे एक साथ उसके बाद you के साथ कैसे बोलना है जो तुमने किया तुम आए, you came, तुम गए, you went, तुमने सोचा, you thought, और तुमने पढ़ाया, you taught, तुमने पकड़ा, you coat, तुमने ढूंडा, you found, you searched, और तुमने महसूस किया, you felt, तुमने तला, you fried, इस तरीके से हमने क्या किया, हमने सोचा, we thought, हमने देखा, we looked, हमने खम पढ़े, यानि हमने पढ़ाया, हम पढ़े, तो we studied, हमने पढ़ाया, we taught, हमने सुना, we heard, हमने बोला, we said, we spoke, और उन्होंने क्या किया, वे आए, they came, वे गए, they went, और उन्होंने लिया, they took, उन्होंने सोचा, they thought, उन्होंने खोला, they opened, उन्होंने बंद किया, they closed, उन्होंने बाटा, they distributed, वे मिले, they met, M-E-T, met, तो he के साथ क्या बोलना है, वोई he के साथ भी second form का use होगा, जो उसने किया, ही मतलब यहाँ पे उसने का use होगा, तो उसने और वे है, जो उसने जो किया, या पह आया, अगर हम बोलेंगे तो, he came, और वे है गया, he went, लेकिन जो उसने किया, उसने सोचा, तो he thought, उसने पढ़ाया, he taught, उसने सुना, he heard, इस तरी के से use करना है, she के लिए इस से use करेंगे, वेह आई, she came, वेह गई, she went, और उसने लिया, she took, उसने दिया, she gave, उसने पढ़ा, she studied, उसने लिखा, she wrote, उसने चलाया, she drove, और उसने महसूस किया, she felt, उसने, उसने परिसान किया, या उसने डराया, she scared, उसने मुझे डराया, she scared me, और इसके पाद अपने प्रदीप के बोलने, बलब अपने नाम के, तो प्रदीप thought, प्रदीप ने सोचा, प्रदीप ने पढ़ाया, तो प्रद प्रदीप ने देखा प्रदीप और प्रदीप ने महसूस किया तो प्रदीप फैल्ट तो इस तरीके से आपने बोलना है सेकंड फॉर्म का यूज करके और सेकंड फॉर्म के जो सेकंड फॉर्म यूज करने आपने वह जल्दी मैं अप्लूड कर दूँगा वीडियो इसके ओ जो आप जल्दी सीच पाओगे बोलने की प्रैक्टिस करने के साथ-साथ, जिसमें आपकी spoken और written और understanding वो सारी चीज समझ में आ जाएगी, तो अगर आपको कोई चीज ना समझ में आ ये तो नीचे कमेंट करें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छे लेगी तो प्लीज ला वाली है, तब ते के लिए भाई धन्यवाद.